जहने नमस्कार दोस्तों मैं विरार चोदरिश फ़ाद करते हैं आपके अपने यूटूब चनल कमांडो के डियूँ दोस्तों आज का वीडियो इस बेसली एससी जीडी में जो आपको डोकुमेंट्स वेरिफिकेशन होंगे उससे समधित काफी सारे कमेंट्स आरे दे आउं उस केटिगरी के मेरे पास में डोकुमेंट्स है या अभी बना लूं क्या नोटिफिकेशन के अनुसार दिया वाता है कि आपको फोरम बढ़ने से पहले-पहले आपके पास में डोकुमेंट्स होने चाहिए तो क्या इसकी वज़ेसे सेलेक्शन रुकता है या नहीं आएगा आप competition चैड़ दाएंगे, अब कौन-कौन सी बाते हैं वो देखिए, देखो, सबसे पहले जो ज़रूरी है, आपके 10th किलास की मारक सीट में, जो आपने percentage, जो रोल नंबर, जो भी fill up किया है, मतलब आपकी मुख्य रूफ से DOB, date of birth, आपका नाम, आपके फादर का न apply किया, अगर आपने जो forum apply किया, और यगर ये नाम नहीं मिले तो इसका आप इंतजार भी मत करना result का, ठीक है, दूसरी चीज, जो आपका OPC certificate है, या आपका SC, ST, जो भी certificate है, या AWS है, इस सबी में भी आपका नाम, आपके 10th किलास की मारक सीट के अनुसारों नहीं है, और आ अब बहुत सारे बच्चे बोल रहें कि सर गलती से हमारी डेटो बर्थ गलत लिख दी तो आपको आउट कर दिया जाएगा, यह नहीं आपकी डेटो बर्थ और फोरम में एपलाई की हुई डेटो बर्थ बिल्कुल सही होनी चाहिए, भले आप उसके अनुसार दोनों के अ डोकुमेंट्स होने चाहिए लेकिन बहुत सारे बच्चे बोले सरम ने पहले नहीं बना अब बना लें गया, बिल्कुल अब बना सकते हैं अब अभी वक्त है अब बना लीजिए, अगर आप अभी बना के वो डोकुमेंट्स दिखा देते हैं तो आपको प्रोब्लम नहीं होगी जो भी आपका इन में से जो भी शेटिफिकेट है वो, अब कुछ बच्चे बोलने कि सर हमारा रिजल्ट जनरल में आया हमको भी शी बनाना जरूरी है, बिल्कुल बनाना जरूरी है, आपका चाहिए रिजल्ट किसी में आया, लेकिन आप जिस केटेगरी से बिलोंग हैं, इसके चक्कर में बहुत सारे बच्चे बाखर होजाते हैं, मूल निवास ये मान के चलिए मेन है, तेंथ कलास की मारक सीट के बाद में सबसे इंपोंटें डो कुमेंट स कुमसा है, मूल निवास जिसको रेसिडेन्शिल सेटिपिकेट भी बोलते है, लो मीशिल तो शॉरता है तो अगर आपने दोकॉमेंट्स किसे में जेपूर वाला दिखा दिया तो आपको शिदा आउट कर दिया जाएगा इसके संदन के लिए कोई भी नियम नहीं है, साब लिखावा है SSC की notification में ठीक है, यहां से आपने फोरम एपलाई कि आप वहाँ का आपके पास में domicile होना चाहिए यहां जिस जिले से आपने बढ़ाए कि मेरा ग्रेज जिले नागोर है तो आपके पास में नागोर का domicile certificate होना चाहिए दूसरी बात, अगर आप OBC के टेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपके पास में OBC का certificate होना चाहिए ध्यान रखिए अगर आपने अभी तक नहीं बनाया बना ली थी अगर आप SC, ST certificate या EW से बिलोंग करते हैं वो भी आपके पास में certificate होना चाहिए मूल निवास में भी आपका जो नाम और आपके पिता का नाम बिल्कुल समान होना चाहिए बिल्कुल भी इसमें mistake नहीं होनी चाहिए मुख्य रूप से जो क्यों सुनाता हो कि सर मेने पहले नहीं बनाया अब बना लू क्या हाँ अभी भी बना लो notification के अनुशार तो आप आउट हो लेकिन इतना corporate होता है आपको आउट तो नहीं करेंगी ठीक है क्योंकि उनको पता है कि कई बार इसा होता है सिल्दार हरताल पर होता है या कुछ भी अगर आपको आउट कर दे तो फिर आप मेरे से संपर कर लेना मैं आपको उसका समाधान बता दूँगा किस प्रकार से आपको पोट में उसकी petition फाइल करनी है 100% आपका selection हो जाएगा selection मतलब उससे दो बाहर जोगे selection दो नमरों से होगा उसके लिए आप petition फाइल कर सकते हो कि उस दोरान में बिमार था या उस दोरान कुछ एसी गटना थी या उस दोरान तेसिलदार चुटी पे थे या पटवारी चुटी पे थे जिसकी वज़े से मेरे documents नहीं बना पाए तो पेटिशन फाइल करके भी आप किलियर कर सकते हैं उसमें कोई problem नहीं है आपके पास में होना से यह आपका कार्श सेटिफिकेट आपके पास में होना से यह और एक आपने जो फोरम में अपलाई किया उसमें और आपकी डिटेल सेम होने चीए मदर फादर और आपके नाम की यह मुख्छे documents है ठीक है इसके लाव भी अगर आपका कोई doubt है तो आप जय हिद जय भर्ट